बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। इसमें कौन लोग अपात्र होंगे और कौन पात्र होंगे उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दरअसल हर ज़िलों का अलग अलग लक्ष्य निर्धारित किया गया था। किसी किसी ज़िले में 100 परसेंट लक्ष्य हो गया है आवास का, यानी कि 100 परसेंट लोगों के आवास बन चुके हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार जो लिस्ट बनाई गई थी उसमें शत प्रतिशत लक्ष्य पूरा हो गया है कुछ ज़िलों के अंदर, और कुछ जगह पर नब्बे परसेंट हुआ है, कहीं पे पचानवे परसेंट हुआ है। तो अब जहाँ पर लक्ष्य पूरा हो गया है वहाँ पर जो है एक सूची बना जाए बनाई जा रही है जिसका नाम 2011 की सूची में नहीं है, यानी कि जिसका प्रधानमंत्री आवास योजना में नाम नहीं आया है, तो उन लोगों की एक सूची बनाई गई है। उस सूची में जांच का काम चल रहा है। अब उनसे आवास दिया जाएगा जो उस सूची से जो लोग छूट गए थे, अब उनकी जांच की जा रही है। तो उसमें जो है बताया गया है कि प्रधानमंत्री आवास योजना में जो है पंचायत सचिव होंगे जिम्मेदार। अगर कोई गड़बड़ी होती है तो पात्रता सूची पर जांच की जा रही है। अब पंचायत सचिव पात्रों और अपात्रों के साथ फोटो खिंचवाकर पत्रावलियाँ तैयार करेंगे ताकि पात्र और अपात्र की सही पहचान हो सके। सत्यापन के साथ ही registration का कार्य भी शुरू कर दिया गया है। सत्यापन के साथ साथ ही registration भी शुरू हो गया है। Job card, Aadhaar card, bank passbook की छह प्रति प्रमाणित करते हुए जो सचिव है वे पत्रावलियाँ तैयार करेंगे। सचिव बोलते हैं सेक्रेटरी को। और पात्रता सूची में अंतिम दौर का काम शेष है, अंतिम दौर का काम चल रहा है। इसमें आवास प्लस सॉफ्टवेयर में लिंकअप करने के बाद जिले को पीएम आवास निर्माण के लिए लक्ष्य मिल जाएगा। उसके बाद पीएम आवास योजना में चिन्हित 2011 के लाभार्थियों को शत प्रतिशत आवास दिया जा चुका है। कुछ जिलों में छोटे गरीबों को अतिरिक्त पात्र अतिरिक्त पात्रता सूची बनाई गई है। तीन बार सत्यापन, जियो टैगिंग के बाद पात्र व अपात्रों के साथ सचिव फोटो खिंचवाकर फोटो अपलोड कर रही है, यानी कि तीन बार सत्यापन हुआ या जहाँ पर नहीं हुआ वहाँ पर होने वाला है। जियो टैगिंग होगी पात्रों की, और कुछ ज़िलों में तो काफ़ी registration भी हो चुके हैं। आवास के जो पात्र है उसकी जांच चल रही है। तो अब सरकार का ये लक्ष्य है पूरे उत्तर प्रदेश में कि जो जिसका प्रधानमंत्री आवास योजना में लिस्ट में नाम नहीं आया है, छूट गए हैं 2011 की सूची से, लगभग उसका तो पूरा मकान बन ही गए हैं, लेकिन जो छूट गए हैं कि उनको भी इस सूची में शामिल कर लिया जाए, कोई भी बिना आवास के ना रहे। तो ये लक्ष्य सरकार का है। अब आपको बताने वाला हूँ अपात्रता की श्रेणी, कौन कौन लोग इसमें अपात्र होंगे।
सबसे पहले जिसके पास बाइक होगी वह pradhan mantri aavas yojna के लिए अपात्र माने जाएंगे। जिसके पास कार होगी वह भी अपात्र होंगे। नाव, ट्रैक्टर, पचास हज़ार से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड वाले, सरकारी कर्मचारी, सरकार के पास पंजीकृत गैर कृषि उद्यमी वाले परिवार जो सरकार के पंजीकृत है, यानी कि कृषि कार्य से इतर कोई भी अन्य कार्य करते हैं, उद्यमी है, तो वे भी इसके लिए अपात्र होंगे। आयकरदाता जो इनकम टैक्स देते हैं वे भी अपात्र होंगे। जिसके पास रेफ्रिजरेटर है वह भी अपात्र होंगे और जिसके पास लैंडलाइन फ़ोन है वह भी अपात्र होंगे और ढाई एकड़ से अधिक ज़मीन जिसके पास है वह भी अपात्र होंगे। अगर ढाई एकड़ से कम है तो पात्र माने जाएंगे। तो ये है अपात्र की श्रेणी। इनमें से अगर कोई भी एक चीज़ है आपके पास में, सपोज करिए बाइक है या कार है, जो भी है, एक चीज़ इनमें से कुछ भी है, तो आप अपात्र माने अपात्र माने जाएंगे pm aavas yojna के लिए। तो इसकी जांच की जा रही है पंचायत सचिव के द्वारा, यानी कि सेक्रेटरी के द्वारा उस पात्रता सूची की जांच चल रही है। तो पूरी जांच चलेगी, तीन तीन बार जांच होगी, जहाँ पर नहीं हुई वहाँ पर होगी, जहाँ पर हो चुकी है ठीक है, फिर उसके बाद जियो टैगिंग होगी, ठीक है, फिर फ़ोटो सेक्रेटरी वहाँ पर फ़ोटो खींचेंगे, तो पूरी प्रक्रिया के बाद ही वे आवास पास किए जाएंगे। इसमें pradhan mantri aavas yojna में एक लाख बीस हज़ार रुपये मिलते हैं तीन किस्तों में, और इसके साथ ही मनरेगा की मजदूरी भी मिलती है pradhan mantri aavas yojna के साथ ही। तो ये जानकारी थी। वैसे पूरे उत्तर प्रदेश में चल रहा है, लेकिन एक स्पेशल जो जानकारी आई है बाराबंकी से। बाराबंकी में शत प्रतिशत लक्ष्य पूरा हो गया है और ये जानकारी वैसे पूरे उत्तर प्रदेश के लिए है। अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो ऐसे ही अन्य जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।